नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती TRE 3.0 को लेकर के बहुत बड़ी खबर आ रही है कि पटना उच्च न्यायालय ने जो है इस भर्ती प्रक्रिया पर स्टे लगा दिया है, यानी रोक दिया गया है। लेकिन ध्यान रहे, ये भर्ती कैंसिल नहीं की गई है। इन्हीं के बारे में हम पूरा विस्तृत बताएंगे, आप लोगों को एक एक पॉइंट को समझाएंगे। लेकिन प्लीज आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। BPSC 3.0 पर पटना हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया है, जो आप ई कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हैं। केस नंबर जो है 2270/2024 और रजिस्टर जो है केस किया गया था 7 अप्रैल 2024। इसमें जो है बीपीएससी ने जो 3.0 का नोटिफिकेशन जारी किया था, उसे पटना हाई कोर्ट ने जो है उसे कैंसिल कर दिया है। और इसमें उन्होंने जो सबसे महत्वपूर्ण बात की है कि जो गेस्ट टीचर हैं उनके ग्रेस नंबर दिए जाएं। आखिर ये गेस्ट टीचर क्या है, पूरी इन्हीं के बारे में हम विस्तृत यहाँ पे आप लोगों को बताने वाले हैं। जैसे कि जब नोटिफिकेशन जारी हुआ था तो गेस्ट टीचर यानी एसटी और एससी वालों को वहां पर उन्होंने आरक्षण देने की बात कही थी, लेकिन जनरल ओबीसी के लिए यहाँ पे कुछ नहीं किया था। तो केस दर्ज की गई थी आपकी 7 अप्रैल 2024 को और उसकी सुनवाई अब जाकर के हुई। और जैसे ही सुनवाई हुई, पटना हाई कोर्ट ने जो है इस भर्ती प्रक्रिया को स्टे लगा दिया है और कहा है कि अगर गेस्ट टीचर जो हैं अगर वो एक साल के लिए स्कूल में पढ़ाए हैं तो उनको 5 नंबर, इस तरीके से अगर वो 5 साल तक पढ़ाए हैं तो उनको 25 नंबर का छूट मिलना चाहिए। लेकिन अगर 6 साल पढ़ाए होंगे तो उनको 30 नंबर का, यानी अधिकतम, हमारे कहने का मतलब यह है कि अगर कोई 5 साल पढ़ाया है तो उसको अधिकतम जो है 25 नंबर का छूट मिलेगा। तो ये बहुत बड़ा आदेश पटना हाई कोर्ट की तरफ से बीपीएससी के चेयरमैन को दिया गया है। अब इन पे ये सबसे बड़ी दिक्कत है, या तो हाई कोर्ट के ये फैसला को जल्द से जल्द माने और एक नोटिस जारी करके कहें कि बताएं कोर्ट को कि हमने आपकी बात मान ली है, तब तो जा करके ये एग्जाम अपने तय समय सीमा पर हो पाएगा, नहीं तो ये बड़ा मुश्किल लग रहा है कि ये एग्जाम हो पाएगा। अब हर हाल में अगर जो है 87-88 हज़ार के आसपास की जो vacancy है, क्योंकि आपका आगे bpsc 4.0 भी आगे का एग्जाम लगा हुआ है, तो ऐसे में सरकार को बहुत जल्दी निर्णय लेना होगा। और जुलाई में इसका इन्होंने कहा है कि हम जो है रिजल्ट भी घोषित कर देंगे, तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पे संभावना बहुत कम हो जाएगी। और लेकिन अगर सरकार सीधे सीधे ये बात मान लेती है तो उनको कोई दिक्कत। तो गेस्ट टीचर को लेकर के यहाँ पे सरकार ने अपनी कमजोरियां को छिपाया हुआ था, या हो सकता है उनके दिमाग में जो भी है, इसी की वजह से पटना हाई कोर्ट ने इस पूरी भर्ती प्रक्रिया पर जो है स्टे लगा दिया है और कहा है कि जो गेस्ट टीचर हैं, चाहे वो किसी भी वर्ग के हों, जनरल हो, ओबीसी हैं, जो भी हैं, अगर वो एक साल पढ़ाए हैं तो उनको 5 नंबर, अगर 5 साल वो पढ़ाए हैं तो उनको 25 नंबर की छूट बिल्कुल दी जाए। यहाँ पे कोई है। अब यहाँ पे यही देखना होगा कि सरकार कब अपने यहाँ से जो है नोटिस जारी करती है, यानी सरकार नहीं जारी करेगी, जो बीपीएससी के चेयरमैन है वो जारी करेंगे। और ऐसे में पटना हाई कोर्ट के अगर वो सीधे सीधे बात मान लेते हैं तो ये भर्ती प्रक्रिया अपनी तय समय सीमा पे हो सकती है, और नहीं तो फिर अधर में जो है हजारों छात्रों का भविष्य लटक जाएगा। तो इस तरीके से जो स्टूडेंट हैं, जो टीचर बनने वाले हैं, उनको हमको लेकर के यही गुजारिश है कि आप लोग एक डोमिसाइल को लेकर वाले कानून पर गलती कर चुके हैं, यहाँ पे कोई गलती करने की कोई गुंजाइश मत करिएगा। जो भी आंदोलन करना होगा, जो भी लाठी डंडा खाना होगा, जो भी चीज़ें होंगी, यहाँ पे आंदोलन करके जल्द से जल्द जो है बीपीएससी के चेयरमैन को इन बात को मनवाना चाहिए, ताकि जल्द से जल्द जो है तय समय सीमा पर एग्जाम हो सके और इसका जुलाई में रिजल्ट देखने को मिल सके। इसका लाभ जो है गेस्ट टीचर का लाभ जो है बीपीएससी 3.0 में तो मिलेगा ही मिलेगा, आगे की जो vacancy होगी जो 4.0, 5.0, उसमें भी इसका लाभ मिलेगा। तो इस तरीके से उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि जो पहले से ही कॉलेज में पढ़ाते आए हैं, सरकार की सेवा करते आए हैं, तो उनको यहाँ पे हर हाल में लाभ तो मिलना ही चाहिए था। लेकिन सरकार सोई हुई थी या जो भी चीज़ें थीं, यहाँ पे पटना हाई कोर्ट ने बहरहाल इस vacancy को आज के डेट में स्टे लगा दिया है। यानी स्टे का मतलब ये है कि कैंसिल नहीं है, ये vacancy तो आगे होगी, बशर्ते सरकार को जो है बात इनकी माननी पड़ेगी, या नहीं तो फिर इस फैसले को हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगी। लेकिन सरकार ऐसा कुछ करेगी नहीं, वो आप बात मानेगी और जो भी है ये vacancy तभी तम इस समय सीमा पे हो पाएगी जब जल्द से जल्द इस पर कोई निर्णय बीपीएससी वाले लें। जो भी जानकारी होगी हम आपको बताएंगे। चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।